हेलो इंजीनियर्स, मैं Bhavesh Kumar Singh Softwell Automation Chinchwad Pune branch से अपने ट्रेनिंग के सीक्वेंस में जो हमारा ट्रेनिंग का सीक्वेंस जो चल रहा था इनपुट मैपिंग में, इसमें हमने तीन सेक्शन को हमने कवर किया। एक सेक्शन हमारा क्या था, जो पैनल डोर है उसके फ्रंट पे जो स्विचेज है उसका लॉजिक क्या होगा। फिर हमने रिसेट को लेकर के स्टार्ट किया, रिसेट उस बटन का जॉब रोल क्या होगा। फिर थर्ड सेक्शन में हमारा क्या था कि जो पैनल के अंदर जितना भी हमारा जिसका स्टेट चेंज होता है लोड के वजह से या इनकमिंग सप्लाई आने या जाने के वजह से, जिसको हम लोग इलेक्ट्रिकल सेफ्टी के जोन में हम लोग रखते हैं। तो ये जो सेकेंड जोन का, ये हमने सभी का लॉजिक ऑलरेडी हमने लास्ट वीडियो में हमने डिस्कशन किया था। अब क्या है कि जो इन सब का आउटकम, जो एक पैनल के ऊपर जो Tower लैंप जो रहता है, उस Tower लैंप में एक एक कलर का क्या जॉब रोल है। यदि सबसे टॉप पे हमारा रेड लैंप रहता है तो उसके पीछे क्या पर्पस है, उसके बाद जो हमारा Yellow कलर है यानी कि मैनुअल मोड, फिर थर्ड पोजीशन पे हमारा Green यानी कि ऑटो, और जो फोर्थ कलर जो हमारा जो है, जो अभी जितना भी इंटीग्रेटेड पैनल आ रहा है, इंटीग्रेटेड बोलने का मतलब क्या है कि आज का पैटर्न और पहले के पैटर्न में डिफरेंसेस क्या है। पहले के पैटर्न में क्या होता था कि हम लोग नेटवर्किंग को उतना ज्यादा नहीं यूज करते थे। नेटवर्किंग बोलने का मतलब क्या है कि PLC टू आपका VFD कम्युनिकेशन है। तो PLC टू VFD कम्युनिकेशन पहले के सिस्टम में हार्ड वायरिंग हम लोग ज्यादा यूज करते थे। आज के टाइम पे क्या है कि PLC और VFD का कम्युनिकेशन हम लोग जो है वहां पे प्रोफिनेट प्रोटोकॉल हो या आपका मोडबस TCP/IP है या जो भी है आपका, ऐसे मोर देन IP एड्रेस के बेस पे 120 प्रोटोकॉल्स है, 180 प्रोटोकॉल्स आपका आर एस टू थर्टी टू या आर एस फोर एट फाइव के बेस पे प्रोटोकॉल्स अवेलेबल है। तो रीजन जो भी हो, मैक्सिमम हम लोग क्या करते हैं आज के डेट में, हम लोग नेटवर्किंग का यूज करते हैं। उससे फायदा क्या होता है कि हमारा जो है हार्ड वायरिंग का जो है यानी कि PLC का जो physically input and output terminals है वो कम से कम यूज होता है। तो क्वेश्चन ये आता है कि हम लोग इनपुट और आउटपुट मैपिंग जो कर रहे हैं उसमें हमारा जब हम लोग नेटवर्किंग जो यूज कर रहे हैं तो इनपुट टर्मिनल्स और आउटपुट टर्मिनल्स तो मेरा कम हो गया। तो जब इनपुट टर्मिनल्स कम हो गया तो उसके वजह से हम लोग लॉजिक तो उसमें नहीं लिख पा रहे। तो जब हम लोग लॉजिक उसका नहीं लिख पा रहे तो उसका फॉल्ट कैसे डिटेक्ट करें, उसका फॉल्ट हमारा कैसे डिटेक्ट हो। इसके लिए अभी सिस्टम नया क्या चल रहा है आपका पैनल में, जो कि ये समझने वाली बात है कि उसका फॉल्ट को हमें आइडेंटिफाई करने के लिए हम लोग जिस कलर को यूज करते हैं उसको ग्लोबली वर्ल्ड वाइड उस Tower लैम्प का कलर जो डिसाइड किया गया वो कलर क्या है, Blue कलर है।
अब ये ब्लू कलर का जॉब रोल क्या होता है कि अगर मेरा पीएलसी और ड्राइव के बीच का एक केबल मेरा डिस्कनेक्ट हो गया तो एचएमआई के डिस्प्ले पे तो मैं जब जाऊंगा एचएमआई के सामने तो मेरे को दिखेगा, लेकिन एक मेंटेनेंस इंजीनियर्स को दूर से ही पता चलना चाहिए कि मैं भागते हुए जा रहा हूं तो वहां पे जो है हमारा क्या प्रॉब्लम है। तो अगर मेरा ब्लू कलर मेरा फ्लिकरिंग कर रहा है, यानी कि on off on off on off कर रहा है, तो इसका मीनिंग क्या है कि जो मेरा प्रॉब्लम है वो मेरा केबल कोई ना कोई मेरा डिस्कनेक्टेड है। उसके अकॉर्डिंग हमारा क्या होना चाहिए, यदि हमने लॉजिक में इस बिट को यूज किया है तो हम लोग उसको आइडेंटिफाई इजीली कर सकते हैं और हमारा वर्क क्या होगा, काफी इजी हो जाएगा, क्योंकि आप हार्डवायरिंग को हटा रहे हो, इनपुट आउटपुट टर्मिनल्स के हार्डवायरिंग को आप हटा रहे हो, लेकिन ट्रबल शूटिंग तो चाहिए। नेटवर्किंग है फिर भी हमारे ट्रबल शूटिंग यानी कि नेटवर्किंग से रिलेटेड अगर फॉल्ट है उसके लिए जो कलर हम लोग यूज करते हैं उस कलर को हम लोग क्या बोलते हैं, ब्लू कलर बोलते हैं भाई। तो चलिए सबका लॉजिक देखेंगे हम लोग, रेड का क्या, येलो का क्या, और Green और हमारा ब्लू कलर, और एक और व्हाइट भी आता है। व्हाइट कलर क्या, अगर आपका प्रोडक्शन से रिलेटेड है, लाइन रुका हुआ आपको पता ही नहीं है, लाइन आपका क्या है, स्टॉप है, और आपको मालूम ही नहीं, अरे भाई क्यों स्टॉप है। तो हमारा प्रोडक्शन में कोई क्या कर रहा है, ऑपरेटर जो है मटेरियल रहते हुए भी काम नहीं कर रहा है और लाइन को स्टॉप करके बैठा हुआ है। तो उस टाइम हमें पता चलना चाहिए कि किस कारण से मेरा लाइन स्टॉप है, यानी कि प्रोडक्शन डिपार्टमेंट को भी, क्योंकि दोस्ती नहीं होता है किसका, मेंटेनेंस और प्रोडक्शन का। तो ये कुछ है जो मैं आपको वीडियो पे नहीं बोल सकता, लेकिन हमारा as a technical, as a engineer हम लोग का ड्यूटी क्या बनता है, फॉल्ट को आइडेंटिफाई करना और एक कलर के थ्रू जो प्लांट हेड है उसको इजीली बताना। ये प्रॉब्लम है। तो चलिए उस प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग हम लोग लॉजिक लिखे, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हम लोग वन बाई वन हम लोग लॉजिक हम लोग डिस्कस करेंगे। तो one by one logic discuss करने के लिए हम लोग चलिए लॉजिक का पेज हम लोग ओपन करने वाले हैं। तो लॉजिक का पेज मैं जा रहा हूं ओपन करने के लिए। तो ये आया आपके सामने स्क्रीन पे लॉजिक। तो पहले के फ्लो में हम लोग देख पाएंगे कि हमारा क्या था, यदि मेरा ऑटो मोड में है, यानी कि ऑटो स्टार्ट है मेरा, एक चीज है ऑटो मोड है केवल, लेकिन ऑटो स्टार्ट नहीं है, तब तक ये क्लॉक पल्स यानी कि एक एक सेकंड पे क्या करेगा, इसको on off on off on off कर रहा है। यानी यानी कि जैसे होता है कि हम लोग रेस में, भाई रेस लगाने के लिए हम लोग तैयार हैं, बिल्कुल तैयार है भाई, ऑटो मोड है लेकिन स्टार्ट नहीं है। जब स्टार्ट होगा तो कंटिन्यू मेरा Green लैंप आएगा, अदरवाइज वो क्या होना चाहिए, फ्लिकरिंग करना चाहिए, यानी कि ऑन ऑफ ऑन ऑफ, राइट। तो इसका कलर क्या है मेरा, Green कलर है। अब क्वेश्चन ये आता है कि भाई ऑटो मोड चल रहा है लैंप जो है मेरा इंडिकेटर जो है कहीं खराब तो नहीं है। तो कैसे कभी कभी बीच बीच में हम लोग टेस्ट करें, जैसे आपका मेंटेनेंस का डे आता है, वीकली हम लोग मेंटेनेंस हम लोग करते हैं, कुछ हमने वायरिंग हमने चेंज किया, तो क्या हम लोग पैनल एक मेंटेनेंस इंजीनियर जो वो प्रोडक्शन करके चेक करे कि मेरा सब कुछ सिस्टम सही चल रहा है कि नहीं चल रहा है? नहीं मेरे भाई, इंडिकेटर का उसने केवल वायरिंग को उसने रिप्लेस किया, लैंप का वायरिंग को रिप्लेस किया, तो जस्ट क्या करेगा, एक लैंप टेस्ट पुश बटन जो हमने दे करके रखा उसको जस्ट प्रेस करेगा, सारा लैंप सारा इंडिकेटर आपके पैनल के अगर आ गया, इसका मीनिंग क्या है, सब कुछ ठीक है। तो ये फैसिलिटी बहुत मेंटेनेंस के हिसाब से रिक्वायर्ड है, उसके अकॉर्डिंग हम लोग क्या करते हैं, लैंप टेस्ट पुश बटन भी देते हैं। इसलिए जितना भी नेटवर्क होगा, जितना भी लैंप होगा, उसके हमारा लॉजिक के पैरेलल में लैंप टेस्ट पुश बटन देना कंपलसरी है, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। हमें मालूम होना चाहिए कि मेरा ये इंडिकेटर सही से काम कर रहा है या नहीं काम कर रहा है। कभी-कभी कंफ्यूजन हो जाता है, तो कंफ्यूजन ना हो, फैसिलिटी चाहिए, ओके फाइन। तो इसके लिए क्या है कि हमारा Green मैनुअल मोड में सेलेक्ट किया है तो मैनुअल मोड, यहाँ भी लैंप टेस्ट पुश बटन आएगा, सबसे मेन, क्योंकि ट्रबल शूटिंग का रिवर्स इंजीनियरिंग जिसको बोलते हैं, कोई भी इंजीनियर को दूर से क्या दिखता है, रेड कलर, रेड लैंप, तो उसको दूर से रेड दिख रहा है। तो वो सबसे पहले ट्रबल शूटिंग का सीक्वेंस क्रॉस रेफरेंस जिसको बोलते हैं, siemens में हम लोग क्या करते हैं, सेलेक्ट करके एफ इलेवन प्रेस कर देते हैं। अब यहाँ पे क्या है, आपका कॉमन फॉल्ट जो है, यानी कि सभी का पैनल के अंदर का हो बाहर का हो, जितना भी फॉल्ट है सबका एक बिट हमने बनाया है। कहाँ बनाया है भाई, पैनल से रिलेटेड कहाँ पे हमने फॉल्ट का लॉजिक हमने लिखा है, तो कॉमन फॉल्ट हम लोग यहाँ देखेंगे। यानी कि इसमें से कोई भी अगर फॉल्ट आया या अगर आउटपुट बिट, बिट मेरा एक्टिवेट हुआ, तो वैसे केसेस में, में, में क्या होगा मेरा, वैसे केसेस में मेरा जो है रेड कलर का लैंप जो है क्या होना चाहिए, ऑन होना चाहिए, राइट। यानी कि कोई मेरा फॉल्ट है तो वैसे केसेस में क्या होगा, मेरा रेड कलर का क्या होगा, लैंप मेरा ये मेरा ऑन हो जाएगा। ओके फाइन। तो हम लोगों ने अभी तीन कलर को हमने कंफर्म कर लिया है। अब हम लोग आगे चलते हैं। यदि मेरा कोई क्या है, कम्युनिकेशन का प्रॉब्लम है, क्या है मेरा कम्युनिकेशन का प्रॉब्लम है, तो कम्युनिकेशन अगर मेरा लॉस हुआ, उसका बिट मेरा एक्टिवेट हुआ, यानी कि प्रोफिनेट पे मेरा चालीस डिवाइसेस है, फोर्टी डिवाइसेस है, फिफ्टी डिवाइसेस है, जो भी है, तो उसका एक कॉमन हम लोग यहाँ पे कम्युनिकेशन लॉस बिट हम लोग लेते हैं, और ये मेरा क्या होता है, Tower लैम्प ब्लू कलर मेरा ऑन हो जाता है। फिर बजर है, तो ये तो बजर तो चाहिए, हुटर तो चाहिए। ओके, तो हम लोगों ने दोस्तों क्या किया, यहाँ पे जाकर के एक एक का लॉजिक लैम्प के रिगार्डिंग हमने साथ ही साथ हमने किया कि हमारा समराइज पैनल से रिलेटेड क्या था, input mapping with alarm with tower. तो पैनल से रिलेटेड यानी कि पुश बटन है, पैनल के अंदर का कंपोनेंट्स है या पैनल के बाहर टॉप पे जो मेरा Tower लैंप है वो है, उसका हमने क्या किया, लॉजिक बनाने का सीक्वेंस पैटर्न को हमने सीखा है। आगे हम लोग मशीन के लॉजिक के बारे में आएंगे, यानी कि जो ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में आपका अलग-अलग जो मशीन जो रहता है, जो मेरा डिफरेंट डिफरेंट प्लांट का कमीशनिंग का जो मेरा एक्सपीरियंस है, उस एक्सपीरियंस के बेस पे जो लॉजिक का सीक्वेंस क्या होगा मशीन के रिगार्डिंग। ये हमारा सीक्वेंस क्या था पैनल के रिगार्डिंग, फिर हम लोग मशीन के रिगार्डिंग हम लोग आएंगे अगले वीडियो के साथ में, ठीक है। तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। ये था हमारा पैनल का थॉट क्या है, पैनल का हमारा प्रोसेस क्या है, कैसा लगा पैनल के रिगार्डिंग लॉजिक का थॉट, प्लीज आप अपना कमेंट्स करके अपना पॉइंट ऑफ व्यू शेयर कीजिए। Okay, thank you. Please like और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। ये क्या है, ये आपका और मेरा एक पॉजिटिव मोड है, इस पॉजिटिव मोड को मेंटेन करके रखना, इसलिए लाइक करना आपका बहुत ज्यादा मेरे लिए इंपॉर्टेंट।